अस्सलाम वालेकुम guys, today our topic is urine formation. Urine formation जो एक्चुअली होता क्या है, ये एक ब्लड क्लींजिंग फंक्शन होता है। तो है प्रोसेस है एक यूरिन फॉर्मेशन का, वो तीन प्रोसेस पे डिपेंड करता है। एक है glomerular filtration, then tubular reabsorption and tubular secretion. तो हमारे पास देखें, ये है हमारे पास बाउमन कैप्सूल, ये हमारे पास एफरेंट आर्ट्रियोल जहाँ से जो है आर्टरी का जो ब्लड होता है वो आता है। Then ये हमारे पास होता है ग्लोमेरुलर कैपिलरी, then हमारे पास ईफ्रेंट आर्ट्रियोल होता है, यहाँ से ब्लड आता है, फिल्टर होता है और इस Tubular पोर्शन में आता है, जो बाउमन कैप्सूल होती है वहाँ से अब्जॉर्ब होकर यहाँ आता है। आगे Tubular पोर्शन होता है, वहाँ से जो है यूरिन निकलता है और जो अब्जॉर्ब नहीं होता वो जाके ईफ्रेंट आर्ट्रियोल में जाकर वीनस ब्लड जो है वहाँ पर चला जाता है पेरिट्यूबुलर कैपिलरी के थ्रू। ये हमने जो है रीनल सर्कुलेशन में पिछली वीडियो में पढ़ा है। तो होता क्या है कि जब ब्लड पास होता है ग्लोमेरुलर ग्लोमेरुलर कैपिलरी से, तो प्लाज्मा जो है फिल्टर हो जाता है बाउमन कैप्सूल में, जिसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन के बाद filtrate from the Bowman capsule pass कर जाता है Tubular पोर्शन में। Then यहाँ पर जो है वे यहाँ पर बहुत सारे चेंजेस होते हैं, लाइक क्वालिटी में भी, क्वांटिटी में भी, और आगे जाकर यूरिन बनता है। आफ्टर फिल्ट्रेशन कुछ सब्सटेंस यहाँ आ जाते हैं, कुछ यहाँ आ जाते हैं। तो होता क्या है कि यूरिन में, लाइक हमें पता है कि यूरिन में हमने एक्स्ट्रा चीज़ें जो है एक्सक्रीट कर देनी है जो कि हमारी बॉडी को नीड नहीं है। सो अनवांटेड जो चीज़ें होंगी वो इस Tubular पोर्शन में आएंगी, और जो हमारी बॉडी में नीड है, लाइक जो पेरिट्यूबुलर कैपिलरी से यहाँ इफरेंट आर्ट्रियोल से आके वीनस ब्लड में लाइक दोबारा जो है हमारी बॉडी में जाएगी, जो कि नीड है वो जाएगा इसमें पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में। तो होता क्या है कि इस इस टाइम इस स्टेज पे हमारे पास reabsorption भी हो रही होती है जो कि हमारी बॉडी को वीनस ब्लड में चाहिए होती है, जो कि जो फिल्टर होके इस Tubular पोर्शन में आ जाती है। सो, कुछ वांटेड सब्सटेंस होते हैं like glucose, amino acid, water, electrolytes, जो कि रीएब्जॉर्ब्ड होते हैं Tubular पोर्शन से पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज में। यहाँ से जो glucose, amino acid, water, electrolyte जो यहाँ से फिल्टर होके आए थे उनको रीअब्जॉर्ब करना होता है पेरिट्यूबुलर कैपिलरी में, जिसको हम बोलते हैं Tubular reabsorption. Tubular से रीअब्जॉर्ब हुआ, उसका नाम हुआ Tubular reabsorption. और कुछ अनवांटेड सब्सटेंस होते हैं जो कि सिक्रीट करे होते हैं ट्यूब्यूल में from peritubular blood vessels. Peritubular blood vessels में यहाँ पर कुछ अनवांटेड सब्सटेंस होते हैं जो कि हमें नहीं चाहिए होते बॉडी में, तो हम उसको सिक्रीट कर देते हैं Tubular पोर्शन में ताकि वो यूरिन के थ्रू बाहर चला जाए। तो यहाँ पर हमारे पास secretion भी होती है जिसको बोलते हैं Tubular secretion. तो हमारे पास यहाँ पे तीन टोटल प्रोसेस थे। एक था ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, यहाँ पे फिल्ट्रेशन हो गई। Then हमारे पास Tubular reabsorption, और Tubular secretion. फॉर्मेशन में हमने तीन प्रोसेस देखे जिनको हम स्टेप टू स्टेप कवर करेंगे। तो फर्स्ट जो हमारे पास स्टेप है वो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन है कि वो कैसे होती है, किन लेयर से होती है, ग्लोमेरुलर जो फिल्ट्रेशन रेट है वो क्या है, कौन सा प्रेशर होता है, ये सब चीज़ जो है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन में हम चेक करेंगे। देन हम Tubular reabsorption को ब्रीफली पढ़ेंगे, देन Tubular secretion को। तो हमारे पास ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, हमें पता है कि हमारे पास ये बाउमन कैप्सूल होता है। बाउमन कैप्सूल से जो है इसकी हम अगर हम लेयर्स पढ़ें तो हमारे पास आउटर हर जैसे लंग्स की होती है, किसी भी ऑर्गन की जो आउटर लेयर होती है वो है parietal layer, then we have visceral layer. और विजरल कोई भी लेयर्स हो उसके अंदर सेल्स होते हैं लाइक एपिथेलियम, एंडोथेलियम। सो हमारे पास जो विजरल लेयर है अंदर वाली, उसकी साइड पे लाइक यहाँ पर हमारे पास होती है सेल्स, जो इस साइड पे होते हैं हमारे पास इसको सेल्स हैं, लाइक विजरल लेयर्स के जो सेल्स हैं हमारे पास जो बाहर वाले साइड पे होते हैं, इसके बाहर वाले साइड उसकी पैरिटल लेयर है outer, then we have visceral layer. Visceral layer इस साइड वाली साइड पे जो हमारे पास सेल्स हैं वो हैं एपिथेलियल सेल। एफरेंट जो है यहाँ पर आ रही थी, एफरेंट आर्ट्रियोल साइड, इस साइड पे लाइक एफरेंट, ये हमारे पास एफरेंट, ये हमारे पास ईफरेंट। तो हमारे पास यहाँ पड़ी थी बाउमन कैपिलरीज, जिससे ब्लड आता है और फिल्टर होता है, देन वो इफरेंट में चला जाता है और यहाँ से हमारा यूरिन जो है एज अ आउटपुट हमें मिलता है। तो हमने ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, हमने ये वाला पॉइंट पढ़ना है जिसमें हमने जो है फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन पढ़नी है कि वो किन लेयर से बनती है। तो हमारे पास ये मेनली जो एरिया है इसको हम बोलते हैं फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन। उसमें क्या क्या चीज़ आती है वो हम पढ़ेंगे हम, और कौन सी लेयर्स आती है वो पढ़ेंगे, उसकी जो फिजियोलॉजी है कि उसमें क्या क्या चीज़ प्रेजेंट होता है, कौन से पॉइंट्स हैं, लेयर्स हैं, सेल्स हैं, वो हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे। तो हमारे पास फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन में जो फर्स्ट लेयर होती है वो होती है ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन। ये ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन लाइक ये होती है सिंगल लेयर होती है, एंडोथेलियल्स की बनी होती है। और जो ये कैपिलरी मेम्ब्रेन होती है ये मोस्टली जो है इसके अंदर पोर्स होती हैं जिसको हम बोलते हैं फिल्ट्रेशन पोर्स। लाइक ये पोर्स और देन ये, ये पोर्स और देन ये, हमारे पास ये छोटे छोटे पोर्स होते हैं यहाँ इस साइड पे एंडोथेलियल लेयर्स में, जिसको हम बोलते हैं फेनिस्ट्राई और फिल्ट्रेशन पोर्स। ये हमारे पास एंडोथेलियल लेयर की हो गई हमारे पास ये ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन। देन हमारे पास है बेसमेंट मेम्ब्रेन। जो बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है, बेसमेंट मेम्ब्रेन से पहले जो हमने ये तीसरी लेयर पढ़ लेते हैं, विजरल लेयर ऑफ बाउमन कैप्सूल। तो हमारे पास ये जो लेयर होती है हमारे पास ये जो बाउमन कैप्सूल है इसकी पेरिटियल लेयर है, ये अलग बात है। देन वो है visceral layer, inner layer. Inner layer की ये तो थी ना हमारे पास ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन की एंडोथीलियल वाली, ये बिल्कुल अंदर वाली, जो उसकी बाहर वाली थी, लाइक अगर हम फिल्ट्रेशन की मेम्ब्रेन के बाहर वाली पढ़ें तो वो होगी एपिथेलियल सेल्स की, जो आउटर जो होती है वो एपिथेलियल सेल्स की बनी होती है। तो हमारे पास एपिथेलियल सेल्स से लेकर लाइक विजरल लेयर से लेकर एंडोथेलियल सेल से लेकर जो कि ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन के दरमियान जितनी लेयर्स हैं, जितनी जो कुछ भी है वो हम बोलेंगे फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन। तो दरमियान में क्या चीज़ आती है हमारे पास? बेसमेंट मेम्ब्रेन। ये कवर कर लिया हमने, ये कवर कर लिया। बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या है? बेसमेंट मेम्ब्रेन जो है वो ग्लोमेरुलर कैपिलरीज की जो होती है और जो बेसमेंट मेम्ब्रेन विजरल लेयर की होती है, लाइक ये जो हमारे पास ग्लोमेरुलर कैपिलरी है ये वाली, इसकी जो है जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है, लाइक ये बेसमेंट मेम्ब्रेन, और हमारे पास अगर हम डालें यहाँ पर विजरल लेयर, विजरल लेयर की जो है इसका बाउमन कैप्सूल की, बाउमन कैप्सूल की और जो इसकी एंडोथेलियल सेल्स की जो हमारे पास ग्लोमेरुलर कैपिलरी की, ग्लोमेरुलर कैपिलरी की और बाउमन कैप्सूल की जो दरमियान में बेसमेंट मेम्ब्रेन है, ये जो आपस में इन दोनों को मिला रही है उसको हम बोलेंगे दोनों की बेसमेंट मेम्ब्रेन जो कि आपस में टाइटली जो है जुड़ी होती हैं उसको हम बोलते हैं basement membrane. Like basement membrane of glomerular capillary और basement membrane of visceral layer जो है आपस में फ्यूज होती हैं, फ्यूज टुगेदर होती हैं। यहाँ पर ऐसे बिल्कुल ये जो है हमारे पास, ये हो गया हमारे पास विजरल लेयर और ये हमारे पास हो गई ग्लोमेरुलर कैपिलरी मेम्ब्रेन। इसकी और इसकी ये जो आपस में बेसमेंट मेम्ब्रेन्स हैं वो फ्यूज्ड होती हैं, उसको हम बोलते हैं यहाँ पर फ्यूज जो आपस में मिलकर एक लेयर बनाती हैं उसको हम बोलते हैं बेसमेंट मेम्ब्रेन। ठीक है, ये तो फ्यूज हो गया। एक बेसमेंट मेम्ब्रेन है, ये सेपरेट करती है endothelium of glomerular capillary and and the epithelium layer, epithelial cells of visceral layer of Bowman capsule. तो ये मिलाकर जो है हमारे पास फिल्ट्रेशन मेम्ब्रेन बनती है। और इसके अलावा अगर हम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन का प्रोसेस पढ़ें कि कौन सी चीज़ें फिल्टर होती हैं कौन सी नहीं, तो हमारे पास जो ब्लड होता है पास करता है ग्लोमेरुलर कैपिलरी से, तो इसमें जो प्लाज्मा होता है फिल्टर हो जाता है बाउमन कैप्सूल में। जो प्लाज्मा वो तो फिल्टर हो गया, लेकिन जो आ, एक चीज़ होती है जो कि फिल्टर नहीं होती वो है प्लाज्मा प्रोटीन।
तो जो फिल्टर हो जाती है उसको हम बोलते हैं glomerular filtrate through glomerular through filtration membrane in the process of glomerular filtration. और जो हमारे पास नहीं फिल्टर होती उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा प्रोटीन, जो कि फिल्टर नहीं होती, क्योंकि ये होता है कि हमने पढ़ा था कि यहाँ पर जो एंडोथीलियल्स होते हैं उसके अंदर जो है पोर्स होते हैं, तो इस पोर्स का जो डायामीटर होता है वो 0.1 मैक्रियन होता है। तो होता ये है कि इसका जो डायामीटर है प्लाज्मा प्रोटीन का वो बिगर होता है than size of this endothelial layer of endothelial layer of capillary membrane, तो जिसकी वजह से वो प्लाज्मा प्रोटीन फिल्टर नहीं होती। और इसके अलावा ये पॉइंट हमने पढ़ा था ना कि बेसमेंट मेम्ब्रेन जो है आपस में जो इसकी कैपिलरी मेम्ब्रेन की बेसमेंट मेम्ब्रेन और जो विजरल लेयर थी इसकी बाउमन कैप्सूल की वापस में जो टाइटली क्यों होती हैं वो आ, मतलब किस बेस पे वो आपस में बिल्कुल टाइट जो है आ, आ, क्यों बंद होती हैं एक किस्म की, तो वो थ्रू द साइटोप्लाज्मिक एक्सटेंशन जिसको हम बोलते हैं पेडिकल्स और फीट जो है उनसे जो है आपस में टाइटली बाउंड होती हैं।